आपने अश्टवक्र के बारे में सुना हैं? अश्टवक्र का मतलब उनके शरीर में आठ तरह की विकलांगताएं थी वे ऐसे पैदा हुए थे क्योंकि उन्हें उनके अपने पिता निश्राब दिया था जब वे अपनी माता की कोख में थे उनके पिता भी एक मशूर संत थे और एक महान विद्वान थे जो कई जीवन कालों में बहुत कुछ प्रात कर चुके थे जब पतनी गर्वती हो तो परंपरा का हिस्सा है कि गर्वती इस्तरी को सभी गरंथ अच्छी चीजें और ग्यान सुनना चाहिए क्योंकि उसे गलत और नकारात्मक चीजें नहीं सुननी चाहिए उसे अच्छा संगीत और अच्छी चीजें सुननी चाहिए लोग भगवत गीता और वेद पढ़ते हैं वे समझे या ना समझे फर्क नहीं पढ़ता बच्चा सुनेगा और धीरे-धीरे वो सुनकर उसका विकास प्रभावित होगा तो यही करते वे पिता कुछ बोल रहे थे एक ग्रंथ समझा रहे थे तो अचानक उन्होंने एक आवाज सुनी जो पिता की बात से असहमत थी बच्चे ने कोक से कहा नहीं यह सही नहीं है आप नहीं समझे पिता इससे इतना चिड़ गए कि बेटा पैदा भी नहीं हुआ और अस्विकार कर रहा है यह उसे अठारा की उम्र के बाद करना चाहिए यह जन्म से पहले ही बोल रहा है आप गलत हैं यह किशोरावस्था में हुआ करता था वे बहुत गुस्सा हो गए और उसे श्राब दिया इसे आठ तरह की विकलांगताएं हो जाएं तो वे पैदा हुए एक लगभग गैर इंसानी रूप में तेड़ा मेड़ा शरीर तो उन्हें अश्ट वक्र नाम दिया गया आठ तरह की विकलांगताएं पिता राजा के क्या कहें वे राजा के दर्बार में थे जनक के दर्बार में एक विद्वान थे बहुत ही उंचे विद्वान राजा जनक को ग्यान पाने की गहरी इच्छा थी वो आत्म ग्यान चाहते थे तो वे हर तरह के संतों वे द्वानों और वैसे हर इंसान को हर जगे से अपने दर्बार में ले आए और उनसे शिक्षा लेने लगे और कुछ समय में वे खुद एक शमतावान योगी बन गए लेकिन वे अब तक आत्म ग्यानी नहीं हुए थे फिर एक दिन अश्टवकर के पिता इसे छोटे बच्चे को तर्बार ले गए जब राजा जनक ने अश्टवकर को देखा अश्टवकर ने उनकी आँखों में देखा राजा आपको देखें तो नीचे देखना होता है जो सभी विद्वान और अन्य लोग करते थे लेकिन इस बच्चे ने बस सीधा उन्हें देखा तो जनक थोड़ा चौक गए इतना विकलांग शरीर उनका शरीर इंसानों की तरह नहीं था लेकिन बच्चे की आँखें ऐसी थी वो बस राजा को देखता रहा और बोला यहां जितने विद्वान बैठे हैं मैं उनका सम्मान करता हूँ पर इन में से कोई भी और मेरे पिता भी आपको वो नहीं दे पाएंगे जिसकी आपको तलाश है राजा हक्का बक्का रह गया यह आठ नौ साल का बच्चा उसे यह बोल रहा है और उनके पिता उन्हें चुप करना चाहते थे क्योंकि इस बच्चे को शुरू से ही ऐसी बातें करने की आदत है फिर अश्ट वक्र 12 या 14 की उम्र में परिवार छोड़ कर जंगल चले गए एक दिन राजा जनक शिकार खेलने गए अपने सिपाहियों और लोगों के साथ शिकार खेलते वे वे सबसे अलग हो गए और जंगल में खो गए फिर उन्हें जंगल में अश्ट वक्र बैठे मिले तो गोड़े पर बैठा राजा जनक उन्हें देख कर बोले आप यहाँ हैं अश्ट वक्र बोले हाँ और उन्होंने अपने तरीके से उनसे कहा कि मैं ही आपको यहाँ लाया हूँ उन सभी लोगों से दूर अगर आप बस मुझसे निर्देश लेने के लिए तैयार हों तो मैं आपको वहाँ पहुचा दूँगा जहां आप जाना चाहते हैं राजा जनक ने पूछा क्या आपने मेरे सिपाहियों को देखा क्या आपने शाही लोगों को देखा है क्योंकि वे उन्हें ढूण कर घर जाना चाहते थे अश्टवकर ने पूछा आपके लिए जादा महत्वपून क्या है वो जो आप जीवन भर ढूणते रहे है या घर वापस जाना क्या महत्वपून है इसका राजा पर बहुत असर हुआ वे बोले नहीं मैं सिर्फ वही चाहता हूँ महल वापसी की मुझे कोई चिंता नहीं है और वे घोडे से नीचे उतरना चाहते थे उन्होंने एक पैर उपर उठाया और वे उपर थे एक टांग उपर एक यहाँ अश्टवक्र बोले रुको वहीं रुक जाओ जब राजा घोडे से उतर नहीं वाले थे वे बोले वहीं रुक जाओ असुविधा की स्थिती में घोडे पर ऐसे एक पैर उपर एक पैर रकाब में वे बोले वहीं रुको ये पहली जेन गटना थी ठीक है और वह नीचे उत्रे अष्टवक्र के आगे जुके और वही रहना चाहते थे कुछ समय बाद अष्टवक्र बोले आप महल वापस जाईए जनक बोले बिलकुल नहीं महल मेरे लिए कुछ नहीं है मैं वापस नहीं जाऊंगà तो अश्टवक्र बोले प्रश्णी ये नहीं है कि आप राजा होना चाहते हैं या नहीं इस देश के नागरिकों को आत्म ज्यानी राजा की सरुरत है तो आपको वापस जाना चाहिए तो उन्होंने इस जनक को वापस भेज दिया झाल